नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Techno Defense Update पे। तो दोस्तों, अगर आप यूरोप में भारत के सबसे बड़े दोस्त को देखते हैं तो यहाँ पर सबसे पहला नाम सामने निकल करके आता है फ्रांस का। आप यहीं से अंदाज़ा लगाइए कि भारत जेट इंजन की टेक्नोलॉजी को चाहता है और यूके और फ्रांस दोनों ही भारत को अपनी जो जेट इंजन की टेक्नोलॉजी है वो देने के लिए तैयार है। लेकिन इस सब के बीच में अगर आप यूके को देखते हैं तो वे भारत को आईपी राइट्स भी देने के लिए तैयार है, इंजन की टेक्नोलॉजी भी देने के लिए तैयार है और साथ में वे सिक्स जनरेशन के इंजन के ऊपर भी काम कर रहे हैं, जिससे कि उनकी जो टेक्नोलॉजी है वो पूरी दुनिया में और ज़्यादा मैच्योर मानी जाती है। यहाँ तक कि यूके का जो एविएशन प्रोग्राम है तो वो वो अमेरिका के बाद सबसे ज़्यादा मैच्योर माना जाता है। लेकिन जब बात आती है भरोसे की तो यूके की ये सारी चीज़ें धरी की धरी रह जाती है। भारत सबसे ज़्यादा यूरोप में जो भरोसा है वो केवल फ्रांस के ऊपर ही दिखाता है। तो इसी सब के चलते अब फ्रांस ने भी भारत को और ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी है। सबसे पहले तो फ्रांस ने एक डॉक्यूमेंट जारी किया है जो कि इनकी नेशनल स्ट्रेटेजिक रिव्यू को लेकर के है, जहां पर इन्होंने भारत को एक की पार्टनर बताया है अपने भविष्य के लिए। तो अगर आप फ्रांस के सबसे बड़े इंटरेस्ट को देखते हैं तो आज की तारीख में इनके दो बड़े इंटरेस्ट हैं, जहां पर सबसे पहले तो ये चाइना को काउंटर करना चाहते हैं और इसके बाद जो इंडो पैसिफिक है तो यहाँ पर भी ये अपनी जो प्रेजेंस है उसको लगातार मेंटेन करना चाहते हैं। तो इस सब के लिए फ्रांस के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट भारत हो जाता है। इसी के लिए इन्होंने भारत को यहाँ पर क्लियरली मेंशन किया है एक सबसे बड़े पार्टनर के तौर पर। इसके बाद में भी अगर आप फ्रांस और भारत की ये जो दोस्ती है इसको देखते हैं तो फ्रांस ने हर बार भारत का यूएन में समर्थन किया है, वीटो पावर को लेकर के समर्थन किया है। जब भारत ने अपने परमाणु परीक्षण किए थे तो उस समय फ्रांस एक अकेला ऐसा देश था जो कि यहाँ पर हमारे जो कंसर्न्स है उनको समझता था और साथ ही साथ हमने किस लिए परमाणु हथियारों को डेवलप किया था तो उसकी जो इम्पोर्टेंस है वो भी फ्रांस ने पूरी दुनिया को बताई थी। और साथ में ये भी कहा था कि भारत को पूरा अधिकार है कि वे अपनी सुरक्षा के लिए हर तरह के जो वेपन्स हैं उनको डेवलप कर सकते हैं। तो दोस्तों, जब कंपटीशन दोबारा से जेट इंजन को लेकर के फ्रांस और यूके के बीच में शुरू हुआ तो उस समय फ्रांस के जो उच्चायुक्त जो कि भारत में है तो उन्होंने ये कहा कि ये भारत को अपनी जो प्राइम और साथ में की टेक्नोलॉजीज़ हैं वो भी देने के लिए तैयार है। जहां पर सबसे पहले तो अगर आप भारत की आवश्यकता को देखते हैं तो भारत को अभी के लिए SSN क्लास की जो सबमरीन है और साथ में जेट इंजन की टेक्नोलॉजी है वो यहाँ पर सबसे पहले चाहिए, क्योंकि अभी के लिए अगर भारत इन दोनों टेक्नोलॉजीज़ के ऊपर काम करना शुरू करेगा तो हमें काफ़ी ज़्यादा लंबा समय लग जाएगा। लेकिन अगर आप इस तरह की पॉलिसीज़ की बात करते हैं तो इसमें आप सबको भी मानना पड़ेगा कि फ्रांस से पहले अमेरिका ने भारत को अपना एक की पार्टनर बता दिया था कि इंडो पैसिफिक में यहाँ पर जो बैलेंस है उसको मेंटेन करने के लिए भारत भी उनका एक सबसे बड़ा पार्टनर रहने वाला है। तो इस मामले में आप सब कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं जो अमेरिका है वो यहाँ पर बाजी मार गया था। लेकिन अगर आप दोनों देशों की रिलायबिलिटी को देखते हैं तो फ्रांस और अमेरिका के बीच में भी यही नियम लागू होता है जो कि फ्रांस और यूके के बीच में होता है। डेफिनेटली यहाँ पर भी जो फ्रांस है वो भारत के लिए सबसे ज़्यादा रिलायबल और साथ में एक इम्पोर्टेंट पार्टनर के तौर पर सामने निकल करके आने वाला है। तो अगर आप इन सारी चीज़ों को मिलिट्री पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं तो इससे कहीं ना कहीं भारत का जो डिफेंस सेक्टर है तो उसको भी एक काफ़ी ज़्यादा बड़ा सपोर्ट मिलता है। लेकिन इसके बाद में यहाँ पर अगर आप ट्रेड को लेकर के बातचीत करते हैं तो फ्रांस का यहाँ पर भी स्टांस क्लियर है कि सबसे पहले तो वे यहाँ पर ये चाहते हैं कि भारत अगर यूरोप के अंदर एंटर करना चाहता है तो वे यूके के बजाय यहाँ पर फ्रांस को सिलेक्ट करें, क्योंकि सबसे पहले तो फ्रांस अभी भी यूरोपियन यूनियन का मेंबर है और इसी के साथ में हम फ्रांस के साथ में एक जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है वो भी यहाँ पर कर सकते हैं, जिससे कि पूरे यूरोप के साथ में अगर भारत ट्रेड करता है तो इससे भी भारत को आने वाले समय में बिलियंस ऑफ डॉलर का फ़ायदा होने वाला है। तो दोस्तों ओवरऑल इस पूरी पॉलिसी और साथ में डेवलपमेंट को लेकर के आप सबको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।
तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो।